नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर से हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Jasnath Classes पर स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए स्नातकोत्तर कह सकते हैं पीजी फर्स्ट ईयर के लिए ऑनलाइन एडमिशन के बारे में। मैं आपको बता देता हूँ कि जो भी जिला स्तर पर पीजी कॉलेज है और उसमें एमए, एमकॉम, एमएससी के एडमिशन के लिए आज के वीडियो में हम बात करेंगे। तो पहले पूरा वीडियो ध्यान से सुनना, उसमें कोई प्रॉब्लम आए तो ही आप कमेंट करना, क्योंकि आप आराम से वीडियो देखना, फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो जो भी राजकीय महाविद्यालय है, गवर्नमेंट कॉलेज जो पीजी करवाते हैं, उसके लिए सत्रह दो हज़ार बाईस तेईस के लिए एडमिशन आज से स्टार्ट हो गए हैं। आपको पता है कि यूजी की परीक्षाएँ लेट हुई थी, जिसके कारण रिजल्ट भी लेट आया है, कई कॉलेजों में अभी भी नहीं आया, लेकिन ज़्यादातर यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट जारी कर दिया, तो अब पीजी के एडमिशन भी स्टार्ट हो गए। तो जो भी जिला स्तर पर पीजी कॉलेज है उसमें सत्रह दो हज़ार बाईस तेईस के लिए स्नातकोत्तर अर्थात पीजी के लिए ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो गए हैं। तो अब आप पहले डेट को सुनिए। ऑनलाइन आवेदन पत्र जो फॉर्म है उसके प्रारंभ होने की तिथि है आज से स्टार्ट हुए हैं, और आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि आपकी जो है वो छः अक्टूबर है, और महाविद्यालय द्वारा आवेदन पत्रों को ऑनलाइन सत्यापन की अंतिम तिथि है वो दस अक्टूबर है। अंतिम वरीयता सूची व प्रतीक्षा सूची अर्थात आपके मेरिट लिस्ट है वो बारह अक्टूबर को आएगी, और प्रवेशित विद्यार्थियों की प्रथम सूची का प्रकाशन है वो अठारह अक्टूबर को किया जाएगा, और शिक्षण कार्य है वो आपका अठारह अक्टूबर से ही मंगलवार को प्रारंभ होगा। तो कहने का मतलब है आज से आप छः अक्टूबर तक फॉर्म भर सकते हैं और आपके बारह अक्टूबर को जो मेरिट लिस्ट आ जाएगी और आपका कक्षा का जो कार्य है, शिक्षण कार्य, वो अठारह अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर एक दो बात आपको बता देता हूँ, तो आप ध्यान से सुनना। जो भी पीजी कॉलेज है, अब लगभग हर ज़िले में पीजी कॉलेज है, क्योंकि आपको ही पता है पीजी कॉलेज तो हर डिस्ट्रिक्ट में होता ही है। तो जो भी गवर्नमेंट पीजी कॉलेज है, जैसे कि मैं बात करता हूँ बीकानेर में डूंगर कॉलेज है, बाड़मेर में राजकीय पीजी महाविद्यालय बाड़मेर है, तो ऐसे जो भी पीजी कॉलेज है, जैसे कि पाली, हर डिस्ट्रिक्ट में पीजी कॉलेज है, उसमें एडमिशन के लिए तो एक बात यहाँ पर नोट कर देना कि कई ऐसे पीजी कॉलेज है वो अलग-अलग कोर्सेज करवाते हैं। कहीं पर एमएससी के लिए एडमिशन होता है, कहीं पर एमए के लिए होता है, कहीं पर एमकॉम के लिए होता है, कहीं पर एमएससी के दो सब्जेक्ट है, कहीं पर होते भी नहीं है। वो आपको अपने कॉलेज पर जाकर, जो भी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कॉलेज है पीजी कॉलेज, वहाँ जाकर आप पता कर सकते हैं कि कौन-कौन से आपके सब्जेक्ट है।
तो मैं बात करता हूँ pgcollege barmer की। बाड़मेर में एमएससी केमिस्ट्री और बॉटनी से होती है, बाकी सब्जेक्ट से नहीं होती है। एमए हिस्ट्री राजनीति से होती है, राजनीति विज्ञान एमकॉम अकाउंटिंग में होती है, बाकी सब्जेक्ट में नहीं होती। तो बाड़मेर में जो भी स्टूडेंट एमएससी करना चाहता है वो केमिस्ट्री और बॉटनी से करेंगे तो वो pgcollege barmer से हो जाएगी। अन्यथा आपने जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी या राजस्थान यूनिवर्सिटी, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप कर सकते हैं यदि आपने फॉर्म अप्लाई किया है। और एमए हिस्ट्री और राजनीति विज्ञान, एमकॉम अकाउंटिंग, ये मैं जो आज का न्यूज़पेपर था उसके आधार पर बता रहा हूँ। और भी कई कोर्स है, तो आप जो भी स्टूडेंट पीजी करना चाहता है वो कॉलेज से संपर्क करें और कोर्स के बारे में पता करें। अब कई स्टूडेंट पूछेंगे कि सर फीस कितनी है, तो फीस के बारे में मेरे को जानकारी नहीं है क्योंकि अलग-अलग कॉलेजों की अलग-अलग फ़ीस है। तो पूरे राजस्थान को की जो भी कॉलेज है उनकी फ़ीस मेरे को पता नहीं है और ना भी कभी भी मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस कॉलेज की फ़ीस कितनी है, इसलिए आप अपने कॉलेज से ही संपर्क करें। तो अभी आप फॉर्म अप्लाई कर दें और उसके बाद में आगे जो भी अपडेट होगी तो आपको दे दी जाएगी। और जो पुनर्मूल्यांकन के बारे में था, जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी में कई सब्जेक्ट का वापस स्टार्ट किया था, उसकी डेट आज अंतिम तारीख है 21 सितंबर, तो वो भी मैंने आपको टेलीग्राम पर अपडेट दे दी। इसलिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप Jasnath Classes को ज़रूर ज्वाइन कीजिए क्योंकि हर अपडेट वहाँ पर आपको दे दी जाती है। तो धन्यवाद साथियों, ये आपको बताना था कि पीजी अर्थात पूर्वार्ध के जो भी स्टूडेंट है वो प्रवेश लेना चाहता है गवर्नमेंट कॉलेज में तो ले सकते हैं। धन्यवाद।